नमस्कार, जी कैपिटल में आपका स्वागत है। आज है 16 जुलाई और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो। आज बात करेंगे आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी इन्फोसिस के बारे में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। फ्रेंड्स, कल इन्फोसिस के क्वार्टर वन के वित्तीय नतीजों की घोषणा हुई है। इन्फोसिस ने बुधवार को अपने वित्तीय नतीजों में बताया कि फर्स्ट क्वार्टर में 11.5% नेट प्रॉफिट में ग्रोथ हुआ है, जबकि कुल रेवेन्यू लगभग 8.5% ही बढ़ा है। मतलब कंपनी का मुनाफा अपनी रेवेन्यू या कुल राजस्व की तुलना में लगभग 3% अधिक बढ़े हैं। क्वार्टर वन के इस धांसू वित्तीय नतीजों का ही परिणाम है कि दिन के लगभग एक बज के सत्ताईस मिनट हो रहे हैं और कंपनी की शेयर प्राइस में आग लगी हुई है। कंपनी ने आज अपना बावन वीक हाई भी बनाया है। साढ़े दस बजे के आसपास इसकी प्राइस की मूवमेंट लगभग 16% की तेजी दिखा रही थी, जब शेयरों की प्राइस 955 के स्तर पर ट्रेड कर रहे थे। कंपनी के सीईओ सलील पारिख ने अपने कमेंट्री में कहा कि यह बीता क्वार्टर हमारे लिए बहुत ही शानदार था, जिसमें हमने 1.7 बिलियन डॉलर की लार्ज डील हासिल किया और इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट प्लेयर वैनगार्ड के साथ लार्ज डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इंगेजमेंट के लिए भी पार्टनरशिप हुई। इसके रिटर्न की स्थिति को अगर देखें तो यहाँ इसके रिटर्न देख रहे हैं कि एक दिन में अभी समय हो रहा है एक बज के अट्ठाईस मिनट और इसके रिटर्न की स्थिति है लगभग नौ पॉइंट फोर वन परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न। अगर एक सप्ताह की बात करें तो एक सप्ताह में इसने 7.64% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और अगर एक महीने की बात करें तो एक महीने में इसने अपने निवेशकों को लगभग 21.29% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। और एक साल पहले अगर आपने इसमें निवेश किया होता तो आज आपको 5.8% का पॉजिटिव रिटर्न होता। अब इसके अगर पीयर कंपनियों के साथ इसकी तुलना कर ली जाए तो यहाँ पर आप देखेंगे कि टाटा कंसल्टेंसी में भी अगर आपने एक साल पहले निवेश किया होता तो 6.18% के मुनाफे में होते। एचसीएल टेक्नोलॉजी में अगर आपने एक साल पहले निवेश किया होता तो लगभग 20% के मुनाफे में होते। विप्रो में अगर आपने निवेश किया होता तो 1% के मुनाफे में होते और टेक महिंद्रा में अगर आपने निवेश किया होता तो लगभग 9% से अधिक आपको नुकसान हो रहा होता। लेकिन Larsen and Toubro Infotech limited में अगर आपने निवेश किया होता तो लगभग आज एक साल के बाद आपको 38% का मुनाफा हो रहा होता। तो फ्रेंड्स, ये रही इसकी पीयर कंपनियों के साथ इसके रिटर्न की स्थिति और इसके रिटर्न की तुलना। अब फ्रेंड्स, इसके कारोबार की स्थिति को अगर एनएसई की वेबसाइट पर देखें तो आप यहाँ यह देखेंगे कि इसके ऑर्डर बुक में देखने को ये मिल रहा है कि इसकी बाइंग क्वांटिटी जो लगी हुई है वो अट्ठारह लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ एक शेयर्स की और सेलिंग क्वांटिटी लगी हुई है उन्नीस लाख आठ हज़ार छः सौ छिहत्तर शेयर की। तो फ्रेंड्स, कहीं ना कहीं आज की जो तेज़ी है उसमें ज़बरदस्त मुनाफा वसूली का सीन लग रहा है। अब फ्रेंड्स, इसके अगर क्वांटिटी ट्रेडेड की बात करें तो बहुत ह्यूज क्वांटिटी ट्रेड हुई है, छः करोड़ चौरानवे लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ अंठानवे, लगभग सात करोड़ शेयर की सुबह से ट्रेडिंग हो चुकी है और इसमें एक करोड़ अंठावन लाख तीस हज़ार नौ सौ अड़सठ, लगभग डेढ़ करोड़ शेयर की डिलीवरी हुई है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी 22.80, लगभग 23%। अब फ्रेंड्स, इसके अगर प्राइस मूवमेंट को इसकी चार्ट पे देख लें तो चीज़ें और स्पष्ट हो पाएंगी कि अब हमें आगे की रणनीति क्या अपनानी है। तो यहाँ हम देखेंगे कि इसने अपने 50, 100 और 200 सभी एवरेज को पार कर चुका है। आज इसमें एक ज़बरदस्त गैप अप ओपनिंग हुई थी और आज इसमें एक ज़बरदस्त तेज़ी रही है। तो फ्रेंड्स, अगर जिन्होंने भी निचली स्तरों पर निवेश किया है, 500-600 रुपये के आसपास निवेश किए हैं, सबसे पहले तो इसमें उन्हें ज़बरदस्त मुनाफा हो रहा है तो उन्हें मुनाफा बुकिंग करनी चाहिए। और नहीं अगर मुनाफा बुकिंग करना चाहते, अगर लॉन्ग रन के लिए वे निवेशित हैं तो 900 रुपये के आसपास उनको एक अपनी स्टॉप लॉस लगानी चाहिए। उसके नीचे की ओर अगर आता है तो उससे एग्जिट हो लें और फिर निचली स्तरों पर जब प्राइस इसके सेटल डाउन होंगे उस समय इसमें एंट्री ले सकते हैं। और जो नए निवेशक हैं उनके लिए मेरा सुझाव ये होगा कि अभी उनको इंतजार करना चाहिए, प्राइसों में बहुत आग लगी हुई है तो थोड़ा इंतजार करेंगे तो निश्चित रूप से ये निचली स्तरों पर जहाँ भी मिलता है वहाँ से एक बार लेवल पकड़ करके कि जहाँ भी निवेश करें उसके आसपास ही एक अपनी स्टॉप लॉस लगाएं और उस स्टॉप लॉस के ऊपर ऊपर अपनी पोजीशन को बनाए रखें। और अगर स्टॉप लॉस हिट होता है तो फिर वहाँ सौदा कट के फिर निचली स्तरों पर उसमें एंटर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरे इस एडवाइस के पीछे एक सबसे बड़ा जो रीजन है वो ये है कि जो शेयर प्राइस हैं वो ओवरबॉट जोन में जा चुके हैं, जिसकी वैल्यू निकल के लगभग 76 के आसपास आ रही है। तो यही आधार है, मुझे लग रहा है कि इसमें करेक्शन आना चाहिए और करेक्शन आने के बाद ही आप इसमें निवेश करें तो बेहतर है। और फ्रेंड्स, ये रही मेरे तरफ से एक पीस ऑफ इंफॉर्मेशन। इस इंफॉर्मेशन के आधार पर आप अपनी एक रिसर्च करें, एक एनालिसिस करें, इसके बाद ही कोई निवेश संबंधी फाइनल निर्णय लें। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत।